नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी मटका गला Cutting and Stitching. तो देखिए, सबसे पहले आपको मटका गला बुकरम का बनाना है। कपड़े का बनाएंगे तो वो सही से नहीं आता है, तो हमेशा आप गला बनाएं तो बुकरम का बनाएं। तो देखिए, जैसे ये हमारा पीछे का पल्लर है। अब देखिए, यहाँ पे हमने इसकी जो चेस्ट है तो वो छत्तीस भी बना सकते हैं, हम चालीस भी बना सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे जो पीछे का पल्लर लिया है वो बाईस इंच लिया है। तो मैं आपको बता दूँ, मैंने यहाँ पे गुंजाइश ली है वो डेढ़ डेढ़ इंच की ली है। तो अगर आप चाहें तो इसको चालीस इंच का भी बना सकते हैं और छत्तीस इंच का भी बना सकते हैं, क्योंकि इसके जो शोल्डर हैं वो हमने कम लिए हैं। तो देखिए, जब भी आप शोल्डर लें वो साढ़े पाँच इंच के लें। साढ़े पाँच इंच के शोल्डर मटका गला, डीप गला उसमें सब में आ जाती हैं। तो अगर आप शोल्डर छः इंच के लेंगे तो कंधे गिरेंगे, तो आपको साढ़े पाँच इंच के शोल्डर लेने हैं। अब इसके बाद देखिए, इसको डबल करके आपको यहाँ पे कट लगाना है। ये बीच में कट हो गया। अब आपको बुकरम लेनी है, तो बुकरम आप अपने गले के हिसाब से ले सकते हैं, कितनी भी लंबाई रखना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे नौ इंच की लंबाई रखनी है, तो मैंने यहाँ पे दस इंच ली है बुकरम, और इसकी जो चौड़ाई है वो भी दस इंच है। अब इसको ऐसे डबल करेंगे। यहाँ पे लेंगे हम गले की जो चौड़ाई है वो ढाई इंच। यहाँ पे गले की चौड़ाई ढाई इंच है और इसकी लंबाई साढ़े नौ इंच लंबाई है। तो देखिए, इस तरीके से हमने निशान लगा लिया। अब हमें मटका गला बनाना है। तो देखिए, यहाँ से हमें ऐसे करके ऐसे करके इस तरीके से नीचे की साइड से हमें इसको थोड़ा सा फैलाना है। इस तरीके से जितना भी आप चाहें उतना फैला सकते हैं। इस तरीके से चौकूटा बनाने के बाद इस तरीके से हमें नीचे की साइड इसको फैलाना है। अब इसके बाद देखिए, यहाँ पे रखेंगे हम बुकरम एक एक इंच। सबसे पहले हम यहाँ से Cutting करेंगे। अब इसके बाद एक चौकुटा कपड़ा लेंगे। कपड़े को पहले अच्छे से रख लेंगे। अब देखिए, गला टेढ़ा मेढ़ा ना हुआ उसको हम पहले अच्छे से देख लें। इसके बाद देखिए, यहाँ पे हम कच्ची कर लेंगे, क्योंकि डायरेक्ट आप मशीन पे इसको रखेंगे तो टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको पहले कच्ची करना है, क्योंकि मैं तो जहाँ तक है वहाँ तक आसान और सरल तरीके से आपको बताने की कोशिश करती हूँ। अब देखिए, हमने यहाँ पे बराबर करके कच्ची कर ली है। अब हम इस पे सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे हम ऐसे कपड़े को दबा के सिलाई लगा लेंगे।
अब देखिए हमने सिलाई लगा ली। अब इसको हम डबल करके बीच में कट लगा लेंगे और इसी तरीके से हमने पीछे लगाया है कट। यहाँ पे बीच में कट लगाना ज़रूरी है। अब इसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, जैसे ये हमारा पीछे का पल्लर है और यहाँ पे कट लगा हुआ है और एक कट ये यहाँ पे। अब ये दोनों कटों को हम ऐसे जोड़ देंगे। इसके बाद भी हम एक यहाँ पे कच्ची करेंगे। कच्ची से क्या है, अच्छे से सिलाई लग जाती है, इससे टेढ़ा मेढ़ा भी नहीं होगा गला और एकदम बराबर आएगा। क्योंकि इस तरीके से कच्ची करेंगे तो एकदम गला हमारा बराबर आएगा। जैसे हाथ वाली मशीन होती है तो उनको कच्ची करके ही लगाना चाहिए और नए लोग होते हैं वो टेढ़ा मेढ़ा कर देते हैं। अब इसके बाद हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद अब ये बीच का जो कपड़ा है उसको काट लेंगे। यहाँ पे जो गोलाई है वहाँ पे कैंची के कट लगा लेंगे, क्योंकि इसको हम अंदर की साइड दबाएंगे तो आसानी से ये अंदर की साइड दब जाएगा। अगर हम यहाँ पे कट नहीं लगाएंगे तो दबने में सफाई नहीं आएगी। अब ये कच्ची को हटा देंगे। अब इसके बाद इसको अंदर की साइड दबा के हम सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है, कच्ची सिलाई। अब इसके बाद अंदर की साइड हम यहाँ पे तुरपाई कर लेंगे और ये कच्ची सिलाई को हटा देंगे। और पीछे की साइड अब हमें प्लेटें डालनी है। और आगे का पल्लर इस तरीके से बनाया हमने डबल कटोरी वाला। तो इसमें जब हम Stitching करेंगे तो यहाँ से जोड़ेंगे और फिर फिटिंग की सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। तो अगर आप पे कटोरी वाला ब्लाउज नहीं आता है तो प्लीज आप हमारे चैनल में देख लें, वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, तो आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप कुछ पूछना या सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।